प्रदेश के पूरो गुरह मंत्री बाला बच्चन के सेगावा आगमन पर कॉंग्रेस के नेताओं ने स्वागत किया है और पत्रकारों से बाचित करते हुए मध्य प्रदेश सरकार को निशाना बनाते हुए कहा कि प्रदेश में लायन आडर नहीं चल रहा है प्रदेश में लोगों की रक्षा नहीं हो रही है मध्य प्रदेश सरकार हर मोर्चे पर फैल हो चुकी है चाहे बिस्टान नेमावर नीमच या बाला घाट की घटना देख लो लोगों के साथ सरयाम क्या हो रहा है जिसके जिम्मेदार सरकार है मुख्य मंत्री और मंत्रियों की कोई भी अधिकारी सुनने को तयार नहीं है लायन आडर पुन रूप से ध्वस्त हो चुका जनता त्रस्त हो चुकी है सेगाओं से संजय जैस्वाल की रिपोर्ट लायन आडर नहीं चलता है एक दसाओट भरावा लायन आडर होना चे और सभी की वाजय को रख्षा होनी चाहिए उसमें पुरी तरह से शिवरा सिंगी और उसकी सरकार पुरी तरह से फैल्योर है यह उसी के उधारन है ょ का झाहिए आज़ी करिणे आया हो इसके पाशिंदर घृति वंधूर के रिपरेनों में खूबघ्णा एह हो रही है चोरिया है लूप है डखेकिया है हद्या है हो रही है रेख हो रहे है गेंग रेख हो रहे है इससे ये पता चलना है और दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी बात की कांग्रेस की पात की फुष्टी NCRB ने भी कर दी है कि बदफरदेश जो है वो देश में नंबर पर जो अधिवासेंगे जो आधियाचार हो रहा है उसमें नमबर वन पर आ गया है जो हमारे हां से जो बच्चिया जो लापता हुई है कोरोना के जोरान उसमें मदभरदेश नमबर वन पर आ जा चुका है तो पूरी तरह से इनके हाथ से law and order खिसक चुका निकल जा चुका है और शिवरा सुन जी के और उनके मंत्रियों की कोई सुनने वाला अधिकारियों हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले